वल्लभं विठ्ठलाचार्यं श्रीकृष्णं बादरायणं सूत्रभाष्यकृतौ वंदे भगवन्तव पुनः पुनः। वल्लभाचार्य दिव्याज्ञा प्रतिभासर उज्ज्वला दिगंत व्यापिनी भूया साहि लोकहितैषिणी सर्वदेश दशाकाले अव्याहत पराक्रमा वल्लभाचार्य दिव्याज्ञा वर्धताम् अभिवर्धताम्। नत्वा श्री वल्लभाचार्यान् पुष्टिमार्गोपदेशकान् विठ्ठलेशान् गुरुन् स्तौमि बालकृष्ण मम प्रभुन्। श्री कृष्णाय नमः, श्री गुरुभ्यो नमः। समस्त प्रियजन, भगवदीय जन, वल्लभीय जन, मैं गोस्वामी गोविंद राय आपका आज स्नान यात्रा के महान पर्व पे ज्येष्ठ सुद पूर्णिमा के दिन आपका हमारे सत्संग सदन में जूमांतर्गत अंतर्जालीय इस फेसबुक लाइव एवं यूट्यूब की व्यवस्था से संचालयमान होते मैं इस सत्संग भवन में आपका खूब खूब स्वागत करता हूं। आज हम चतुर्भुज दास जी की वार्ता को संभवतः समापन की ओर ले जा रहे हैं और इन्हीं के साथ कुछ दिनों के लिए मेरा ये सत्संग का क्रम ऑनलाइन का स्थगित रहेगा, क्योंकि मेरा कल से परदेश प्रारंभ हो रहा है। तो मैं जब तक परदेश करके लौटूंगा नहीं तब तक मैं शायद नित्य आपको 9 से 10 ना मिल पाऊं। हाँ, लेकिन मैंने एक विचार जरूर मेरे मन में किया है कि जितने भी हमारे यूट्यूब के एवं फेसबुक पे हमको फॉलो करने वाले या सत्संग में भाग लेने वाले जो प्रियजन हैं, उन सभी मेरे फेसबुक के मित्रों के लिए, यूट्यूब के मित्रों के लिए मैं खास एक ऑफलाइन ये 7 डेज का एक ग्रंथ सेशन तैयार करने जा रहा हूं। मैं हैदराबाद, चेन्नई, ये सब स्थानों में भी ये एक मेरे साथ जो मेरे इक्विपमेंट्स चलेंगे, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स और ये जो भी व्यवस्थाएं हैं वचनामृत को सुलभ कराने वाली, तो मैं उनमें खास रूप से आपको अपने अपने समय पर सत्संग प्राप्त हो, उसके लिए शुद्धाद्वैत सिद्धांत सार या कोई ना कोई सुंदर एक निबंध ग्रंथ आ, मैं आपके लिए जरूर सत्संगार्थ सुलभ कराने का आ, पूर्ण प्रयास करूंगा, जिससे जो लोग मेरे साथ रोज जुड़ रहे हैं उनको प्रतिदिन भक्तिसेतु हवेली के ऑफिशियल पेज से, फेसबुक पेज से एवं यूट्यूब के माध्यम से हम कोई ना कोई प्रकार का सत्संग सुलभ करा सकें। जब मैं व्यक्तिगत रूप से समय नहीं दे पा रहा हूं तब भी तो हम नित्य, और मेरी बहुत से लोगों की ऐसी इच्छा थी कि सस्वर अपने यहाँ के जो षोडश ग्रंथ पाठ का क्रम है या जो हमारे नाम रूप गुण का क्रम है, पुरुषोत्तम सहस्त्र नाम है, ये सस्वर पाठ हम आपके साथ कर सकें, तो उस ढंग के कुछ वीडियोस आए कि आपके वचनामृतों में, सत्संग में हम हमेशा श्रवण करते हैं कि कुछ पाठ आदि करो, तो पाठ आदि की अपने यहाँ की क्या परंपरा है, क्या अपने यहाँ के उच्चारण है, क्या गति लय छंद में उनके पाठ होने चाहिए, तो उन सब चीजों को भी दृष्टिगोचर करते हुए मैं प्रयास करूंगा कि छोटे-छोटे वीडियोस कुछ ऐसे तैयार हों कि जिनमें नाम रूप गुण, नाम रत्नाख्य, यद्यपि मैंने अभी कुछ दिन पहले ही फेसबुक पे देखे, प्रवर्तमान समय में सोमयाजी दीक्षित साग्निचित्त षष्ठ पीठ सूरत, वहां श्री वल्लभ लाल जी काका जी विराज रहे हैं। उन्होंने बहुत सुंदर सर्वोत्तम स्तोत्र, नाम रख, नाम रत्नाख्य स्तोत्र, इन सब के ऊपर छोटे-छोटे वीडियोस बहुत सुंदर बनाए हैं। मतलब मैं मेरे स्वतंत्र वीडियो बनाने से भी ज्यादा अपेक्षा करता हूं कि जो लोग सूरत षष्ठ पीठ के उस पेज को फॉलो कर रहे हैं, आप जरूर वहां से वो नाम रत्नाख्य स्तोत्र और सर्वोत्तम जी आदि आप डाउनलोड करिए, क्योंकि वास्तव में बहुत ऑथेंटिक ढंग से और प्राचीन परिपाटी से, वैदिक छंदोबद्ध ढंग से भी उन्होंने पाठ का उच्चारण करके हमको सिखाया है, तो अपन लोगों को उससे भी लाभान्वित होना चाहिए। मैं तो मेरे प्रयास करूंगा ही। आप सबों ने, जो लोग यूट्यूब पे मेरे साथ जुड़े हुए हैं, आप सबों ने देखा ही होगा कि यूट्यूब पे अपनी पूरी सस्वर श्रीमद् भगवत गीता विराज रही है। तो एक समय ऐसा आया कि श्रीमद् आचार्य चरण के उत्सव की बधाई के दिन बैठे हुए थे, हमारे एनुअल फंक्शन स्टार्ट होने वाले थे, उसके पहले जो व्याख्यान और वचनामृतों का क्रम था, उस समय पे हमने एक समय में यहाँ वापी के तो काफी सज्जनों को ये स्मरण होगा कि अपन ने सस्वर दो से ढाई घंटे के अंदर हमने पूरी श्रीमद् भगवत गीता का पारायण यहाँ पूरे समाज के साथ पाठशाला के प्रांगण में श्री महाप्रभु जी के चौक में हमने किया था, तो उसकी रिकॉर्डिंग विराज रही थी। तो मुझे मीडिया मैनेजर्स ने खास आग्रह किया कि इतनी सुंदर आपके वचना ये बोल में, आपके पाठ के बोलों में पूरी भगवत गीता विराज रही है, तो क्यों ना हम उस उच्चारण के सेट को, मैं बोला देखो उस समय क्या था कि शयन के दर्शन खुलने वाले थे और हमको बहुत त्वरित भगवत गीता का पारायण करना था, तो बहुत अभ्यस्त लोग ही गीता जी हाथ में लेके मेरे साथ बैठे हैं तो उतनी स्पीड से पाठ कर सकते हैं, उतनी गति से पाठ कर सकते हैं। हर व्यक्ति को शायद वो ऐसा लगे कि मैंने बहुत जल्दी जल्दी पाठ किए हैं, वो ट्यूटोरियल के ढंग से शिक्षा के लिए सुलभ नहीं है, अपितु जो ऑलरेडी भगवत गीता के पाठ के प्रैक्टिशनर्स हैं, जो लोग आराम से श्रीमद् भगवत गीता का पाठ हाथ में ग्रंथ लेके सस्वर करते ही हैं, उनको बहुत मजा आएगा, उनको बहुत आनंद आएगा अगर वो मेरे उस यूट्यूब के भगवत गीता की तीन वीडियोस हैं और उनमें छह छह अध्याय के क्रम से संभवतः बांटा गया है, मुझे जितना याद है, अब आप खुद देखिएगा यूट्यूब पे जाके। तो जिन लोगों को भी मेरे साथ श्रीमद् भगवत गीता का पाठ करना है, मैं उन सभी लोगों का खूब खूब आह्वान करता हूं कि यूट्यूब से आप जरूर वो डाउनलोड करिए। आप उसको अपने घर में भी चला के आ, मतलब उसका भगवत वाणी है, भगवत श्री कृष्ण वाक्यानी कान में भी पढ़े तो बड़ा आनंद आता है अपने को। हमको तो बहुत सालों तक ऐसी आदत थी कि हम हमारे यहाँ की तैत्तिरीय संहिता के काफी मंत्र, सूक्त आदि सब चला के हम लोग हमारे सब कार्य करते थे, तो काफी वेद मंत्रों से हमारा उससे परिचय हो जाता था। जब फिर बाद में बैठ के सस्वर हम खुद भी पाठ करते थे तो हमको ध्यान आता था कि हाँ ये सब मंत्र तो हमारे सुने हुए हैं। तो क्या होता है, कितनी बार हम पाठ करने न भी बैठ सकें तो भी अपने को श्रवण मंगल हो और अपने कर्णों का संस्कार होता रहे, ऐसे भगवान नाम और भगवत वाणी ध्वनित अपने आसपास होती ही रहनी चाहिए। प्राचीन काल के मंदिरों में तो सर्वदा धोल-पद, वल्लभाख्यान, मूल पुरुष, अलग अलग प्रकार के भजन कीर्तन, इनकी गुंजाट होती ही रहती थी। अब लोग बहुत त्वरा में लोग हवेली आते हैं, मंदिर आते हैं, फटाफट दर्शन करते हैं, अपनी अपनी सेवाओं में जुड़ते हैं और तुरंत अपने अपने कार्यों के लिए निकल जाते हैं। लेकिन पहले काफी बड़ा एक सीनियर सिटीजन वर्ग हमेशा हवेली को उस ढंग का टाइम डेडिकेट करता था कि हवेली के वातावरण को और पवित्र बनाने के लिए वो कृष्ण नाम और भगवान नाम की अलग-अलग प्रकार की सांप्रदायिक विधाओं से वहां के वातावरण को आध्यात्मिक और आदिदैविक बनाए रखने में अपना अपना योगदान भी देता था। तो मैं तो वापस वही युग चाहता हूं कि हवेलियों में लोग जो आते हैं वो आके भगवत दर्शन और भगवत सेवा के बाद में केवल प्रपंच आदि में न पड़े और साथ में उतना समय भी वो इस ढंग का यूटिलाइज करें कि जो हो सके उतने धोड़ पद की परंपरा वापस पुनर्जीवित हो। आज कितने नए नए हमारे आने वाले वैष्णव युवक और युवतियाँ हैं जिनको धोड़ पद आते ही नहीं है, क्योंकि ये सब चीज़ें कोई पाठशाला में नहीं पढ़ाई जाती, ये सब परंपरागत ढंग से अपनी माँ से, अपनी सास से, अपनी नानी से, अपनी दादी से हमको लेनी पड़ती हैं। तो जो अपने यहाँ की ये सब विधाएँ हैं, जिनमें अलग अलग प्रकार के ब्रज मेरे मन भाई, चौरासी वैष्णव धोड़ और बाद में श्रीनाथ जी सुहामना और इत्यादि बहुत चीज़ें हैं। यहाँ तक कि मैं तो कहूँगा बहुत अब तो कम लोग वैष्णव में ऐसे बचे हैं कि जिनको श्री यमुना जी की आरती याद है। लोगों को यमुना जी की आरती याद नहीं होती। तो मुझे बहुत ऐसा लगता है कि प्राचीन काल में तो हम उत्तर भारत के किसी भी वैष्णव के साथ बैठते थे तो वो हमको गिरिराज चालीसा सुनाते थे, श्रीनाथ जी चालीसा सुनाते थे। तो ये सब जो चीज़ें थी, ये बहुत एक आ, उनके पुष्टिमार्गीय दैनंदिन जीवन में वो कैसे पुष्टिमार्ग को जीते हैं वो प्रदर्शित करती थी। तो हमको ये सब चीज़ों को भी जितना हो सके उसको कहते हैं ना संजो के रखना पड़ेगा, संभाल के रखना पड़ेगा, कुछ परंपराओं को पुनर्जीवित करना पड़ेगा, पुनरुद्धार करना पड़ेगा, वो सब लुप्त होती वस्तुओं का। तो मैं चाहूँगा कि आप सब जो अभी भी आ, सोशल मीडिया पे भी जो वडील वैष्णव आप आ रहे हैं, आप लोग सब भी अपने अपने ढंग से अपना योगदान दीजिए। प्राचीन कितने प्रकार की गेय परंपराओं से वल्लभाख्यान गाया जा सकता है, या जो जो राग उनमें दिए हुए हैं उसके अलावा उन आख्यानों को कैसे कैसे लोग लोक परंपरा से गाते थे, ये सब विधाओं को भी हमको देखना चाहिए। मूल पुरुष को एक दोहा छंद सोरठा के क्रम से कैसे गाया जाता है मूल पुरुष को, तो मूल पुरुष के गान की एक व्यवस्था होनी चाहिए। हर चीज़ संप्रदाय में केवल षोडश ग्रंथों को, निबंध ग्रंथों को, भाष्य ग्रंथों को, प्रकरण और प्रकीर्ण ग्रंथों को देखने से नहीं आएगी। कितनी चीज़ें तो भाव का पोषण, दयाराम भाई कृत भक्ति पोषण हुआ, फिर बाद में बहुत लोगों को रासलीलामृत याद होता था, बजत कुंज में मुंज बांसुरी इत्यादि। तो ये सब जो चीज़ें थी, ये परंपराएँ थी अपने मार्ग की और हैं, मैं तो कहूँगा थी भी नहीं, क्योंकि अभी भी वो पूरा समाज हमारे बीच में से लुप्त या गायब या अंतर्ध्यान नहीं हुआ है कि जिसको ये सब याद ना हो, लेकिन उसको कैरी फॉरवर्ड करना बहुत ज़रूरी है। तो जैसे आप लोग मेरे साथ सत्संग में जुड़ते हैं, मैं तो कहूँगा जिन जिन गुरु घर से, हवेलियों से, भगवान मंदिरों से आप जुड़े हुए हैं, आपका आना जाना है, वहाँ जाकर आप ये सब चीज़ों के वृंद बनाइए, ये सब चीज़ों के लिए लोगों को जोड़िए। क्या ओपन बैठ के सस्वर पाठ करें, हम पुरुषोत्तम सहस्त्रनाम करें, गीता जी का पाठ करें, आज पूरा पुरुषोत्तम सहस्त्रनाम जब आ, पुरुषोत्तम मास जब आता है तो कितने लोगों का ऐसा संकल्प होता है कि हम रोज कम से कम एक बार तो एक पुरुषोत्तम सहस्त्रनाम करेंगे ही। तो ऐसे लोगों को तो मैं कहूँगा साम गान के साथ जुड़ना चाहिए, लोगों को इकट्ठे करने चाहिए कि अपन कौन कौन है बताओ कि जो अपन प्रतिदिन हवेली जाएँगे और श्री महाप्रभु जी के चौक में, महाप्रभु जी के सन्निधान में बैठ के वहाँ इस बार पुरुषोत्तम मास में अपन नाम, रूप, गुण मतलब सर्वोत्तम जी, श्री वल्लभाष्टकम, स्मृत कृष्ण प्रेमामृत करके, मंगलाचरण, यमुनाष्टक आदि करके और फिर हम सस्वर पुरुषोत्तम सहस्रनाम करेंगे। जब जन्माष्टमी की बधाई बैठ जाए, एक मास के लिए जन्माष्टमी की बधाई बैठती है, तो अब नित्य आके त्रिविध नामावली करना चाहिए, षोडश ग्रंथ के सत्र करने चाहिए। मैं तो लोगों को आग्रह मेरे यहाँ भी करता हूँ, भक्तिसेतु में भी करता हूँ कि जब से महाप्रभु जी उत्सव की बधाई बैठे, महाप्रभु जी के सेवकों की वार्ता करो, महाप्रभु जी के ग्रंथों का पाठ करो, महाप्रभु जी ये, ये तुम अपने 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 आत्म उद्धार के लिए घरों में तो करते ही हो, लेकिन एक कल्चर, एक ट्रेडिशन, एक पैटर्न बनाने के लिए कि भाई हवेली में ये सब होता है, ये सब चीजों के लिए तो आपको ही वर्क करना पड़ेगा। केवल आए, सेवा लिखाई, सेवा की, दर्शन किए, मनोरथ के दर्शन किए, बालक से मिले, कुछ देर वल्लभ कुल के सानिध्य में विराजे और चले गए, तो आपका कंट्रीब्यूशन एज अ वैष्णव ऑफ संप्रदाय, पुष्टि मार्ग को आपका कंट्रीब्यूशन क्या रहा? पुष्टि मार्ग को आप कंट्रीब्यूट इसी ढंग से कर सकते हो कि जब आप पुष्टि मार्गीय स्थलों को विजिट करो तो आपके हाथ में गौमुखी हो, आपके हाथ में एक पाठ की पुस्तक हो, आपके पास कुछ सत्संग की वस्तु हो, आप चार वैष्णव को आप खुद बिठाओ। अरे क्या कोई ये थोड़ी कहेगा कि बहु भगवती बने छे, तो भगवती बने छे तो भगवती बनने ही तो आए हैं वहाँ पे, वहाँ थोड़ी कोई हम पाखंड करने आए हैं। तो आपको भगवती बनने में कोई हानि नहीं है और भगवती बनने में लाभ ही है। अच्छा है ना, कम से कम इस प्रकार की एक अपनी आ, लोगों में ख्याति फैले कि ये महानास्तिक जीव है, इससे तो अच्छा है कि ये परम आस्तिक, परम धर्म, धार्मिक और परम भगवदीय जीव है। ऐसी अगर अपनी छाप बैठती भी है तो ये कहीं ना कहीं संप्रदाय के ही गौरव को बढ़ाएगी, मार्ग के ही गौरव को बढ़ाएगी। तो मैं आपसे एक इंडिविजुअल, एक केवल गुरुपद या आचार्य आसन से ही नहीं, अपितु तो एक वैष्णव की दृष्टि से भी, एक दो कंठीधारी वैष्णव होने के नाते भी मैं मेरे सभी सत्संगी लोगों से ये खास आग्रह करता हूँ कि आप संप्रदाय के स्थलों को पुष्टि मार्गीय स्थलों के रूप में बनाने में कंट्रीब्यूट करिए। आपका बहुत अमूल्य समय, इतना कीमती समय जो आप वहाँ आके दे रहे हैं, उसके साथ आप केवल पुण्य लाभ लीजिए मत, लोगों को पुण्य लाभ दीजिए भी। तो आप इस ढंग से भी संप्रदाय को बहुत हेल्प कर सकते हैं कि हम अपने मंदिरों में जाएँ, अपने भगवत सन्निधान के स्थलों में जाएँ, जहाँ पे जाके हम आचार्य, आचार्यों का भी आग्रह रखें कि हम गुरुजनों से मिलें, उनके पास बैठें।
उससे पूर्व हम वहां पे हमारे गुरु की सन्निधि में उस प्रांगण में बैठ के कुछ भगवान नाम से लोगों को उस सातत्य से जोड़ें, उसके नैरंतर्य से जोड़ें। आप देखो पुष्टि मार्ग में सबसे कम हम लोगों को हाथ में गौमुखी लेके देखते हैं, जबकि हम हमारे से इतर वैष्णव संप्रदायों में यदि देखें तो हम देखेंगे कि हम हर दूसरे तीसरे आदमी को हाथ में, वो भी एक बहुत गलत प्रकार की झोली, वो तो गौमुखी भी नहीं होती है, वो तो एक जप की झोली में हाथ डाल के उसमें भी तर्जनी बाहर करके वो लोग घूमते रहते हैं। फिर भी आप देखो कि उनके माथे पे यहाँ यहाँ तक का तिलक होता है, उनके गलों में उनका गला घुट जाए उतनी टाइट कंठियां रहती हैं, वो भी तीन चार कंठी बांध लेते हैं, जाने कैसे क्या करते हैं वो तो। हम तो कंठी को कंठ से लेके हृदय पर्यंत धारण करते हैं, इसलिए हमारी कंठी विजिबल नहीं होती। और बहुत लोगों को कंठी छुपाने का भी बड़ा एक आग्रह होता है कि लोग कंठी छुपा लेते हैं अपने। तो ये सब ढंग से जो अब वो धर्म को गोप्य राखनो वो वार्ता जी में से नहीं लिया होता है, वो ऐसा नहीं है कि कोई धर्म को गुप्त रखने के लिए कर रहे हैं, ये कुछ इनको शर्म आती होगी कि हम क्या कंठी पहन के घूम रहे हैं करके दिखा नहीं पाते होंगे, वो वो अपना अपना व्यक्तिगत विषय है। लेकिन मैं कहना चाहता हूं कि हम बहुत बड़ा एक ऐसा वर्ग भी हमारे आसपास वैष्णव संप्रदायों का देखते हैं जो बड़े बड़े गोपी चंदन के तिलक, पूरा गला भरे उतनी कंठियां, हाथ में एक विचित्र प्रकार की अशास्त्रीय जपिया, मतलब ये देखो तो वो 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 अशास्त्रीय है, मतलब उस, उसका कहीं कोई शास्त्र में वर्णन ही नहीं है, जबकि फिर भी हम देखेंगे कि वो लोग कितनी बहुत मात्रा में घूम रहे हैं। और आपको मैं स्मरण करा देना चाहता हूं इस समय, क्योंकि प्रासंगिक है ये बात निकली है इसलिए मैं बताऊंगा। महाप्रभु जगत गुरु श्रीमद वल्लभाचार्य चरण और चैतन्य महाप्रभु का जब समागम हुआ, जब आप दोनों आचार्य मिले, उस समय पे वो वो वार्ता आप स्मरण करिए कि श्री चैतन्य महाप्रभु ने आचार्य चरण के सामने ये पक्ष रखा कि यदि एक क्षण भी व्यक्ति भगवान नाम ले तो जीवन में कृतार्थता है। और महाप्रभु जी ने उनके सामने क्या पक्ष रखा कि के गाय के सींग के ऊपर राई का कण ठहरे, उतने क्षण भी यदि भगवान नाम विसरे तो आसुरावेश होए। अब बताओ ये पक्ष किसका था? ये अपने आचार्य का था कि हम उतने क्षण भी यदि भगवान नाम भूलें तो हमारे में आसुरावेश होए। ये पक्ष जिनका था उनके लोगों ने तो सारी गौमुखियां ताक पे रख रखी हैं, और जिन लोगों ने ये पक्ष था कि एक बार भी यदि भगवान नाम ले तो उसके जीवन में कृतार्थता है, वो लोग सबों ने तो महाप्रभु जी की वाणी धारण कर ली और अपन ने महाप्रभु जी की बात छोड़ दी। मैंने तो मेरे जीवन में बहुत, मतलब शायद ही कोई वैष्णव देखे होंगे कि जो हवेली गौमुखी लेके आते हैं।
कभी नहीं आते, जबकि बहुत बहुत समय हवेली में व्यतीत करते हैं, सेवा से इतर भी वहां बैठे होते हैं, पर वो पाठ नहीं कर रहे होते हैं, वो सत्संग नहीं कर रहे होते हैं, वो दो सौ बावन चौरासी वैष्णव शिक्षा पत्र या भागवत जी का एक अध्याय या गीता जी के चार श्लोक पढ़ के अनुवाद किसी को नहीं सुना रहे होते हैं। वो पूर्णतया फालतू की प्रपंच पंचायत लेके आते हैं हवेली और कहते हैं कि हवेली का माहौल ठीक नहीं है। हवेली का माहौल कौन ठीक करेगा? हवेली आने वाले हवेली का माहौल ठीक करेंगे। आपको वहां आके क्या करना है इसकी सुस्पष्टता आपके जीवन में होनी चाहिए कि आप जहां विजिट कर रहे हो वहां आप क्या करने जा रहे हो। कोई भी एक सामान्य व्यक्ति, मैं तो इतर मार्गियों का दृष्टांत देके एक बात कह रहा हूं, आदमी आपको थिएटर में फिल्म देखने गया है तो वो हाथ में पॉपकॉर्न लेके ही अच्छा लग दिखने वाला है, क्योंकि वो जगह पे वो यही करने गया है। उसी प्रकार से जो धर्मस्थलों में आ रहे हैं वो धर्मस्थलों में क्या करने आ रहे हैं? वो धर्मस्थलों में केवल इसलिए नहीं आ रहे हैं कि वो शाकभाजी लेने निकले हैं या घर का किराना लेने निकले हैं या दवाई लेने निकले हैं तो चलो आपने दर्शन पण करता जाइए, ये तो बहुत गंदी सोच है। हम, हम दर्शन करने आए और ये सब कार्य करते जाएं तो एक अलग विचारधारा है, इससे आपने फ्यूल भी बचाया, टाइम भी बचाया, अपनी एनर्जी भी बचाई। लेकिन आपने वो सब बचाने के चक्कर में यदि सोचा कि चलो आपने दर्शन पण करता जाइए, तो आपने भगवत दर्शन के क्रम को अपनी शाकभाजी लेने के काम से भी बहुत गौण मान के वो कार्य किया। इसलिए वो एक विचार दृष्टि भी अपने अंदर नहीं आनी चाहिए कि हम और सब काम के चलते चलते दर्शन भी करते चलें। नहीं, ऐसे दर्शन करने आप मत आइए। आप ऐसे दर्शन करने आइए कि भाई हम वहां जा ही रहे हैं, वहीं बैठ के पाठ कर लेंगे, वहीं बैठ के जप कर लेंगे, वहां उतनी देर रहना ही है, शयन करके ही आने वाले हैं, तो हम क्यों ना उतने देर वहां सत्संग में बैठे। मेरे खुद के घर के प्रांगण में मैंने दिखा है, हमारे यहाँ एक बहुत अच्छा सीनियर सिटीजन, अ, अ, सत्संग की, अ, जनाना, अ, सब वैष्णव बैठ के सत्संग करते थे। कितने हम जब बाहर से कभी आते थे संध्या आरती से शयन आरती के बीच में, प्राय रोज ही, ये तो कोरोना काल ने आके सारे क्रम बिगाड़ दिए, कोविड काल ने आके, लेकिन उसके पहले तक तो हमारे भक्तिसेतु के प्रांगण में तो नित्य सुबोधिनी जी का और भागवतार्थ प्रकरण का वांचन, अ, हमारे यहाँ के वडील वैष्णव बैठ के सब करते। तो हम तो जब भी बाहर से आते तो हम देखते कि कितने सारे लोग बाहर बैठे हुए हैं और वहां वही दस पंद्रह जन बेचारे बैठ के भगवान नाम ले रहे हैं। तो ये जो बाहर बैठने वाला वर्ग होता है, इसके कान में यदि वो भगवान नाम पड़ गया तो इसको हानि क्या होगी, ये मैं आज तक कभी इसका इवेल्युएशन नहीं कर पाया, मैं तो नहीं कर पाया कि ये लोग जब वहां बैठते ही हैं, टाइम स्पेंड करते ही हैं और निकम्मे बैठे रहते हैं, सीधी भाषा में कही जाए बात तो, तो ये वहां जाके पाठशाला में क्यों नहीं बैठ जाते जहां ये कोई वार्ता सुन लेंगे या कोई मतलब ये क्या मतलब ये, ये, ये ताड़का सुर्पणखा पूतना जैसा क्या एटीट्यूड है कि भगवान नाम कान में नहीं पड़ना चाहिए, भले हम वहां गए हों, भगवान नाम थोड़ा हम उससे तो हम थोड़ा दूर ही रहेंगे क्योंकि ત્યાં શું ચાલે છે આપણને શું ખબર, તો ત્યાં હિબ્રુમાં થોડી ચાલે છે, કઈ કઈ ને કઈ તમારા ગુજરાતીમાં કે બ્રજભાષામાં કે હિન્દીમાં આમાં જ ચાલતું હશે ને, तो इतना तो विचार करना चाहिए हम वहां क्या करने गए हैं। तो मैं भगवान मंदिरों में विजिट करने वाले और दर्शनार्थ जाने वाले और सेवार्थ जाने वाले, मैं इन सभी प्रकार के वैष्णवों से, मैं गोस्वामी गोविंद राय ये आग्रह करना चाहता हूं सभी लोगों से कि आपका बहुत कीमती समय है, आपके लिए भी हमारे लिए भी। आपका ये देह भी जो है वो हमारी तरह ही क्षण भंगुर है और ये नश्वर जगत में आप मैं और रह रहे हैं। भले जगत सत्य है हमारे ब्रह्मवाद की दृष्टि से, पर नश्वर तो है ही। और अगर वो नश्वर ना भी हो तो कम से कम हमारा देह तो क्षण भंगुर है। हम तो ऐसे हैं कि आज हैं कल नहीं है, क्या पता। और हमको ये गत डेढ़ दो साल ने हमको यही शिक्षण दिया है कि हम आज हैं और कल हैं कि नहीं, हमको इस बारे में नहीं पता। तो कम से कम हमारा आज सुधारें और हमारे जो कल सुधारने का हमारा प्रोग्राम उसको भी हम आज में ही ले लें कि हम कम से कम आज ही वो कार्य भी कर लें जो हम कल से करने वाले हैं। कम से कम धर्म दृष्टि से, आध्यात्मिक दृष्टि से, आधिदैविक दृष्टिकोण से, चाहे दान हो, धर्म हो, जप हो, पाठ हो, होम कर्म आदि हो, सेवा के अलौकिक कार्य हो, इन सबों में आज यदि आपको लाभ मिल रहा है तो हमारे तो पुष्टि मार्गीय दौड़ पदों में परंपरा से लोग गा रहे हैं, आज नो लावो लीजिए जी, तो आज नो लावो क्यों छोड़ना। तो मेरे कहने का तात्पर्य सिर्फ इतना है, आप सब लोगों के जाने से जो हवेली का माहौल बनता है, उस हवेली के माहौल में सही ढंग का इजाफा तभी हो पाएगा जब आप वहां बैठ के हवेली को हवेली रूपांतरित करोगे। मतलब भगवान मंदिर को एक स्वरूप दोगे कि वहां जाके पाठ करो, वहां जाके जप करो, वहां जाके कीर्तन करो। आपको कोई उन प्रांगणों में रोके तो मुझसे बोलना कि हम तो वहां गए थे भजन करने, हमको रोक दिया गया। कोई क्यों रोकेगा? तो कोई क्यों टोकेगा कि यहां बैठ के पाठ मत करो, ऐसा कोई कहेगा? तो हमको उसका सदुपयोग करना चाहिए उस अलौकिक समय का, और हमको ऐसा विचार करना चाहिए कि नहीं, हम यहाँ आए हैं तो हम ये भगवत धाम जान के आए हैं, गुरु स्थान जान के आए हैं, तो यहाँ आके भी हम वो सब हमारे कार्य करें। मतलब वहां तो व्यवस्थाएं होनी चाहिए कि कोई बाहर से आया है, ऑफिस से आया है, डायरेक्ट कोई फैक्ट्री इंडस्ट्री से आया है, तो वहां कम से कम मुंह धो के एक अच्छा तिलक लगा सके, वो एक अच्छा चरणामृत ले सके, उसकी कंठी बदलनी हो तो उसको अधिक में फ्री में कंठी डिस्ट्रीब्यूट होती हो हवेली के मैनेजर के पास से या अधिकारी जी के पास से, जहां इन अबंडेंस उसको जितनी चाहिए वो अपने लिए कंठी ले जा सके, उस प्रकार की कंठी, चरणामृत, तिलक ये सब उपलब्ध होने चाहिए। पाठ की पुस्तकें उपलब्ध होनी चाहिए कि मान लो खुद नहीं भी लेके आए तो आप पेड़ी से मिल जाएंगी कि भाई पेड़ी पे पाठनी पुस्तक छे, हाँ भाई है, लो बैठो करो। तो ये जो पाठशालाएं होती हैं, ये जो लाइब्रेरीज होती हैं, ये जो महाप्रभु जी के चौक या गादी जी जैसी व्यवस्थाएं होती हैं, ये क्यों होती हैं? ये इसीलिए होती है ताकि वहां बैठ के लोग अपने पाठ करें, वहां बैठ के लोग सत्संग करें, सत्संग सुने। यदि कोई करा रहा है तो व्यास जी बैठ के यदि वहां पाठ कर रहे हैं तो उनसे कहें भैया आप जोर से पाठ करिए भाई, ताकि हमारे भी कान में श्रीमद् भागवत जी के श्लोक जाएं, गीता जी का पारायण हम भी सुने, हम षोडश ग्रंथ का पारायण खुद करें। तो ये सब चीजों को करने कराने से ही आप संप्रदाय में, पुष्टि मार्गीय स्थलों में, हवेलियों में, बैठक जियों में, मंदिरों में आप उस माहौल को क्रिएट कर पाएंगे जो संप्रदाय के स्वरूप को सुधारने संवारने में आपका कंट्रीब्यूशन दिखाएगा कि आप इस ढंग से कंट्रीब्यूट करते हैं कि आप वहां जाते हैं, रोज बैठते हैं और आप वहां पाठ करते हैं, आप वहां जप करते हैं, आप वहां गुरु सन्निधान में भी जब बैठते हैं तो अगर गुरु कुछ उपदेश कर रहे हैं, व्याख्यान दे रहे हैं, वचनामृत कर रहे हैं, तो आप उसका लाभ ले रहे हैं। और अगर वो, वो नहीं कर रहे हैं तो आप उनसे पूछ रहे हैं कि भाई आप आज्ञा दो तो हम यहाँ बैठ के आज ये वार्ता जी करें, आज हम ये सत्संग करें, आज हम ये पाठ करें। मुझे तो नहीं लगता है कोई गुरु जी ये कहेगा कहीं आप तो नहीं करवानू, तो आपको करना चाहिए। मेरे कहने का सीधा अर्थ ये है, आपको भी कंट्रीब्यूट करना चाहिए। अपन अपने घर में जो ठाकुर जी की सेवा कर रहे हैं, अपन अपने लिए जो पाठ कर रहे हैं, वो सब बहुत व्यक्तिगत और बहुत प्राइवेट अफेयर है, अपना अपने ठाकुर जी के साथ और अपने खुद के अपने साथ। मतलब ये देह का और आत्मा का भी जो अंतर्रमण है वो ठीक है, वो अपने लिए, वो आंतर भजन और बाह्य भजन आप आपके लिए जो कर रहे हो वो तो आपका है ही, वो आपका बहुत पर्सनलाइज्ड, अ, विषय है, उसमें मैं क्यों कुछ कहूं किसी को भी। लेकिन जब हम कोई एक ऐसी सोशियो रिलीजियस गैदरिंग के स्पॉट पे इकट्ठे हो रहे हैं तो वहां उस सोशियो रिलीजियस में सोशियो के पार्ट को कम करना चाहिए, सोशलाइजेशन कम करना चाहिए और उसकी रिलीजियसनेस को, उसके रिचुअलिस्टिक एस्पेक्ट को, उसकी स्पिरिचुअल, अ, जो एनर्जी के जो वो हॉटस्पॉट्स हैं, जो वाईफाईज हैं, वहां से जितना हो सके उस वाईफाई में से टू जी थ्री जी नहीं अपितु श्री जी डाउनलोड करना चाहिए। बस इसी के साथ मैं चतुर्भुज दास जी की ओर चलना चाहूंगा कि आज हमारे इस, उम, पूरे व्याख्यान का, आ, मतलब ये जो बैठ, हमारे वार्ता साहित्य का जो सत्संग चल रहा है, इसमें अभी भी हमारे ShriGusaainji के तीन सखा तो आज चतुर्भुज दास जी के बाद भी बाकी रहेंगे ही। तो हम नंददास जी का, छीत स्वामी जी का और गोविंद स्वामी जी, गोविंद स्वामी जी मेरे बड़े, आ, प्रिय हैं और अति फेवरेट्स में से एक हैं दो सौ बावन वैष्णव उनकी वार्ता में। उनके चरित्र भी ऐसे हैं और कुछ न कुछ तो उनमें विशिष्टता और वैलक्षण्य है ही अन्य, अ, अष्ट सखाओं में से, अन्य सात से अपेक्षा, क्योंकि उनको तो श्री गुसाई जी अपने हाथ से अपने साथ कंदरा में, अंतरंग लीला में, अलौकिक अपने स्वधाम आप स्वयं संग में लेके पधारे हैं। तो जिनके ऊपर ऐसी कृपा श्री गुसाई जी ने की है, ऐसे हमारे श्री गोविंद स्वामी जी की वार्ता से ही मैं मेरा नेक्स्ट सेशन, अ, स्टार्ट करना चाहूंगा। और उसके बाद छीत स्वामी जी और नंददास जी से हम ये हमारे अष्ट सखाओं की वार्ता का ये सत्संग क्रम इस प्रकार से हम लेके चलेंगे। तो मैं आपसे जिस दिन भी पुनः मिलूंगा तब मैं आपके साथ गोविंद स्वामी जी की वार्ता के साथ मैं गोस्वामी गोविंद राय आपके सत्संग रूपी सेवा में मैं हाजिर हो जाऊंगा। आ जाइए, मैं और आप चतुर्भुज दास जी के चरित्र के आगामी दर्शन करके और फिर हमारे इस सत्संग के क्रम को यहाँ पे, अ, रखते हैं।
आज हमारा प्रसंग जो चल रहा है वो वार्ता प्रसंग आठवां है। हमने सातवें प्रसंग तक परसों तक सत्संग किया था। फिर कल का दिन तो हमारा पूरा आज स्नान यात्रा के महात्म्य में और हमारी जल यात्रा, स्नान यात्रा उभय क्रम को निरूपण करने में ही चला गया। तो आज अपन वार्ता प्रसंग आठ। फिर पाछे चतुर्भुज दास ब्याह न करते। तब श्री गोवर्धन नाथ जी ने चतुर्भुज दास को कहो, जो चतुर्भुज दास तू ब्याह करी। तब चतुर् चतुर्भुज दास ने कही, जो महाराज मैं यह सुख छांडी के आपदा में क्यों पड़ू? आपदा मतलब गृहस्थ धर्म। तब श्री गोवर्धन नाथ जी ने फिर आज्ञा करी, जो बेग ब्याह करी। तब श्री गोवर्धन नाथ जी की आज्ञा मानी के चतुर्भुज दास ने ब्याह कर्यो। सो कछुक दिन पासे पाछे चतुर्भुज दास की बहू मरी गई। तब चतुर्भुज दास को अटकाओ सूतक भयो। तब भी अत्यंत विरह करी के आतुर भय। तब चतुर्भुज दास के अंतःकरण की श्री गोवर्धन नाथ जी ने जानी। सो वन में चतुर्भुज दास बैठे बैठे विरह करते, सो कीर्तन करी के दिन व्यतीत किए। ता समय चतुर्भुज दास ने कीर्तन गाए सो पद। ये चतुर्भुज दास जी को ब्याह की प्रेरणा भी श्री गोवर्धन धर ने दी और विप्रयोग का दान करने के लिए, विरह का दान करने के लिए जब उनके धर्म पत्नी का भगवत लीला में प्रवेश हो गया तो उनके संबंध से तो हुआ ही होगा। यहाँ तो ऐसा कोई स्पष्टीकरण नहीं है कि वो दैवी जीव थी कि नहीं थी कि क्या थी, लेकिन दैवी जीव के पुष्टि जीव के संबंध मात्र से जो उद्धृति का क्रम है, मैं उसके आधार पे ये बात कह रहा हूं कि जब वो भगवत धाम को, भगवत लीला को प्राप्त न भी हुई हो तो कम से कम भगवत धाम को तो प्राप्त हुई होंगी। इसमें फर्क है, भगवत धाम प्राप्त होने में और भगवत लीला में जाने में बड़ा फर्क है। इस चीज को अपन फिर कभी शांति समझेंगे, क्योंकि इसमें मुझे आपको सब समझाना पड़ेगा। सालोक्य, सामीप्य, साष्ट्री, सारूप्य, एकत्व मतलब सायुज्य, अपने यहाँ का सायुज्य, मर्यादा मार्ग का सायुज्य, इन सबों में बड़े भेद हैं। इसलिए अभी हम वो मोक्षावस्था की अलग अलग स्टेजेस की और चर्चा अभी नहीं करेंगे। लेकिन मैं खाली इतना कहना चाहता हूं कि जब इनकी स्त्री का देहांत हो गया, ऐसा बोलना थोड़ा ऐसा लगता है हार्श, केवल देहांत नहीं हुआ अपितु चतुर्भुज दास के संबंध से, और वो भी देखो गोवर्धन धर की आज्ञा से वो ब्याह हुआ था, तो श्री गोवर्धन नाथ जी ने जो पात्र चतुर्भुज दास जी के लिए चुना होगा उसके लिए हम ऐसी विचार नहीं रख सकते कि उसका भगवत धाम भी उसको ना मिला हो, ठीक है। और दूसरा सबसे बड़ी बात कि वो जमुनावता की ही होगी, मतलब जमुनावता में ही आके रही होगी। तो जो लोग श्री गिरिराज जी की तरहटी में ही रह रहे हैं, ऐसे आन्योर, जतीपुरा, गोपालपुर, यहाँ पे उनको ब्रजरज तो प्राप्त है ही, और जिनको ब्रजरज प्राप्त है, जिनको ब्रजवास प्राप्त है, उनकी मुक्ति में कहाँ संशय है। तो मैं उस अर्थ में कह रहा हूं कि इनको जब चतुर्भुज दास को अटकाओ, अर्थात इनको जब सूतक भयो, तब ये अत्यंत विरह हुए और आतुर भय। तब चतुर्भुज दास के अंतःकरण की श्री गोवर्धन धर ने जानी, सो ये वन में बैठे बैठे विरह करते, सो कीर्तन करी के दिन व्यतीत करते, मतलब विरह करते मतलब स्त्री का विरह नहीं करते कि मेरी स्त्री चली गई, मेरी स्त्री चली गई, ये ठाकुर जी का जो विरह करते, सो ये वाक्य परिणाम स्वरूप ये कीर्तन गाते। सो पद भोर भाव तो श्री गिरधर देखो, सुभग कपोल लोल लोचन छवि, निरख नयन सुफल करी लेखो, नक्षिक रूप अनूप विराजत, शोभा मनमत कोटि विशेखो, चतुर्भुज प्रभु रस रास रसिक को, परम भाग बल इकटक पेखो। दूसरो पद करते, श्याम सुंदर प्राण प्यारे, छिन जिन हो न्यारे, नयन की ओट मीन जो तलफत, इन नयनन के तारे, मृदु मुस्कान बंक बिलोकत, डगमग चलत सहज में सुधारे, चतुर्भुज प्रभु गिरधर की बानिक पर कोटिक मनमथ वारे। ऐसा ही एक और पद यहाँ दिया है, गोपाल को मुखारविंद जिय में विचारों, कोटि भान कोटि चंद मदन कोटि वारों, सरस सरोज सुधा नयन भर पाई, सुख समुद्र सो कापे कहिए जाई, धर्म अर्थ काम मोक्ष सबई जाके हाथ, चतुर्भुज प्रभु गोवर्धन धर श्री गोकुल के नाथ। सो ऐसे ऐसे प्रार्थना के चतुर्भुज दास ने बहुत कीर्तन करी के सूतक के दिन व्यतीत किए। ता पाछे शुद्ध होई के श्रीनाथ जी के श्रृंगार के दर्शन चतुर्भुज दास ने किए। यहाँ पे इस वार्ता से हमको ये जानने को मिलता है कि हम लोग सूतक के काल में विनती के वैराग्य के पदों का स्मरण हम इस प्रकार से कर सकते हैं। ये तो स्वयं क्योंकि लीला में भी सखा हैं और रात्रि की लीला में सखी हैं, तो इनकी समानता अपन को नहीं करनी चाहिए कि भाई इनने सूतक में कीर्तन किए तो हम भी सूतक में कीर्तन करें। ऐसे होड़ा होड़ अपने आर्ष प्राचीन भगवत भक्तों के साथ अपन को नहीं करनी चाहिए। भले अपन भी अपने नाम के आगे परम भगवती लगा लेते हैं जबरदस्ती, परंतु प भ लोगों को ये याद रखना चाहिए कि ऐसी होड़ा होड़ी के अर्थ में नहीं, सिखामण के अर्थ में मैं खाली स्मरण करा रहा हूं कि यहाँ इस वार्ता को अगर हम सिद्धांत और दृष्टांत दोनों रूप में देखें तो ऐसे ऐसे प्रार्थना के चतुर्भुज दास ने बहुत कीर्तन किए। सो जब अपने को अटकाव हो, जब अपने को सूतक हो, पिंडरू हो, सेवा में जाने से कोई ना कोई प्रकार का बाध हो, तब अपन को भी विनती के, वैराग्य के, आश्रय के ये पद जिनमें प्रार्थना होती हो कि प्रभु कब दर्शन देंगे, कब हम वापस सेवा में आएंगे, कब हम शुद्ध होंगे, कब हमको भगवान नाम हमारे दैनंदिन क्रम से लेना मिलेगा, ये सब चीजों का विचार करते हुए अष्टाक्षर के साथ हमको इस प्रकार के प्रार्थना के पद करने को।
ये वार्ता के दृष्टांत ने अवकाश दिया है। तो बहुत से लोगों ने मुझे प्रश्नोत्तरी के क्रम में भी पूछा था कि अष्टाक्षर से इतर हम सूतक में क्या कर सकते हैं। तो भाई सूतक में आप बिनती के पद, वैराग्य के पद, महात्म्य के पद तो मैं नहीं कहूँगा, क्योंकि महात्म्य के पद तो जैसे ग्रहण में गाए जाते हैं तो ग्रहण में भी अपन शुद्ध होते हैं, ग्रहण काल में अपन शुद्ध होते हैं, ग्रहण छूटने पर अपन अशुद्ध हो जाते हैं। वस्तु समझिए आप, लोग ग्रहण काल में बैठ के अपनी बड़ी बड़ी यूँ समझो कि अन्यान्य वैष्णव दीक्षाओं का भी जप करते हैं, पाठ करते हैं, सहस्त्रनाम करते हैं, कवच करते हैं, स्तवराज करते हैं, अपने अपने ढंग से हृदय स्तोत्र आदियों का पाठ करते हैं। तो अगर ग्रहण काल इतना ही अशुद्ध होता तो क्यों होता? अपितु ग्रहण काल में तो सारे नक्षत्र और तारागण अस्त हो जाते हैं, इसलिए कोई भी प्रकार की वैदिकी तांत्रिकी दीक्षा देने पर उसके जो शुभाशुभ फल हैं वो सामने वाले को प्राप्त नहीं होते। इसीलिए गोपाल आदि मंत्रों की तो दीक्षा का विधान भी ग्रहण काल में रखा गया है कि आप ग्रहण काल में गोपाल मंत्र दे सकते हो, ले सकते हो। क्यों? क्योंकि ग्रहण काल अपने आप में बड़ा पवित्र का काल है, उसमें पहले वेद लग जाता है और ग्रहण काल छूटने के बाद हम छुआ जाते हैं। ग्रहण काल में हम नहीं छुआए होते हैं, ग्रहण काल में तो हम पूर्ण प्रश्न में होते हैं, क्योंकि ग्रहण काल में तो सभी प्रकार के नक्षत्र और तारागण अस्त ही माने जाते हैं। उस समय कोई शुभ मुहूर्त अशुभ मुहूर्त ये रहता ही नहीं है, तो कोई मुहूर्त देखने का क्रम ही नहीं होने से ग्रहण काल पवित्र माना गया है। ग्रहण काल में दीक्षाओं का भी विधान है, ग्रहण काल में समस्त दीक्षाओं के मंत्र जाप को भी शास्त्र ने अवकाश दिया है और अलग-अलग प्रकार के अलौकिक और दिव्य स्तोत्र पाठ, कवच, सहस्त्रनाम आदि का भी विधान ग्रहण काल में रखा गया है। तो ग्रहण काल अपने आप में बड़ा ही शुद्ध है। वैष्णव जगत एक बड़ी भूल करता है कि जैसी अवस्था में होता है वैसी अवस्था में ही पाठ करने बैठ जाता है, ये गलत क्रम है। ग्रहण के आदि और अंत दोनों समय स्नान का विधान शास्त्र ने किया है कि ग्रहण काल लगने से पहले भी हम स्नान करके ग्रहण के समय के पाठ करने के लिए बैठने चाहिए और ग्रहण काल छूटने पर भी हमको स्नान करके जनेऊ कंठी बदलकर फिर भगवत सेवा में जाना चाहिए, चरणामृत आदि लेकर। तो कहने का मेरा तात्पर्य सिर्फ ये है कि ग्रहण के काल में जैसे हम महात्म्य के पद कर सकते हैं, वैसे हम सूतक में महात्म्य के पद नहीं कर सकते, लेकिन हम सूतक में जो पीछे कीर्तन पुस्तकों के छल्ले आश्रय के पदों के साथ जो विनती और वैराग्य के पद दिए होते हैं, वो विनती के, वैराग्य के और आश्रय के, क्योंकि कोई भी स्थिति में अपने को भगवान का आश्रय तो नहीं छोड़ना है। सूतक में है तो क्या अन्य आश्रय करने लग जाए? नहीं, सूतक में भी आश्रय अपना बना रहना चाहिए। तो अशक्य वा सुशक्य वा सर्वथा शरणम हरि, तो सर्वथा शरणम हरि कैसे रहोगे? तो मनसा वाचा कर्मणा में अभी तो केवल मनसा ही रह सकते हो, वाचा और कर्मणा नहीं रह सकते, तो इन प्रकार के पदों का चिंतन करना चाहिए। इन प्रकार के पदों का चिंतन करते करते अपने देह के, अपने ये जीवन के आयुष्य की क्षणभंगुरता का विचार करते हुए भगवत सेवा के वैशिष्ट्य का चिंतन करना चाहिए कि कितने सौभाग्यशाली हैं हम, क्या हमको भगवान के चरणारविंद की सेवा मिली है, मुखारविंद की सेवा मिली है, हम अपने हाथ पवित्र करके जीवन कृतार्थ कर पा रहे हैं अपने आप, किसी के सहयोग के बिना। ऐसा जो हमको धन्य भाग्य वाला जीवन मिला है, इसमें कहाँ ये सूतक आ गया, कहाँ ये पिंडरू आ गया कि हम ये सब सुख से वंचित हो गए। फिर जब ये सूतक पिंडरू जल्दी छूटे तो हम वापस ठाकुर जी में जाएं, ऐसी कुछ मनोभावना के साथ यदि अपने भाव को बढ़ाओगे तो वो सोलह दिन निकालने या तेरह दिन निकालने या दशरात्रि निकालनी भी आपको सुलभ हो जाएगी। दूसरा खास यहाँ पे प्रासंगिक है, इसलिए मैं कहना चाहूंगा, आपके गौर बापाओं को और जो भी आप लोगों के पंडित पुरोहित होते हो उनको समय समय पे पूछा करो कि मेरे इतनी पीढ़ी पे किसी का क्षय हुआ है तो मुझे कितने दिन का सूतक लगता है। कभी-कभी तो केवल स्नान मात्र होता है, कभी केवल तारा सूतक होता है, कभी केवल तीन रात्रि का सूतक होता है, कभी-कभी किसी वर्ण और जाति को केवल पांच दिन का सूतक होता है। ये जो तुम सबको आदत पड़ गई है ना, जब देखो तुम सोलह दिन के लिए बाहर जाके बैठ जाना, ऐसी कोई जरूरी नहीं है। और ऐसा कोई विधान भी नहीं है कि हर व्यक्ति के हर पीढ़ी पे किसी का भी मरण सुन लिया तो सोलह दिन के लिए बाहर जाके बैठ गए। ये सब सेवा चोर लोगों के काम है। जिनको सेवा का आग्रह हो उनको तो अपने गौर बापा को बाकायदा पीढ़ी दिखा के, अपना वंश वृक्ष दिखा के पूछ लेना चाहिए, भाई इतनी पीढ़ी पे वो व्यक्ति अपने अपने कर्मानुसार गति को प्राप्त हुए हैं, मुझे क्या करना। स्नान मात्र है, तारा सूतक है, तीन दिन में है कि पूरे सोलह रात्रि पालना। एक चीज समझो, बहुत बहुत लोगों के सूतक पाल पाल के बैठना भी अपने घर का अशुभ करने के बराबर होता है। अपने घर में इतना सूतक भी नहीं पालना चाहिए कि इसका सुन लिया, हाय मने सूतक लागी गयो, एनो चाहे हाँ मने सूतक लागी गयो, मने तो बाधक छे, मने बाधक छे। ये सब बाधक तुम चाह के लेते हो, आता नहीं है इतना बाधक। हमको तो नहीं आता है, हम तो फेसबुक से दूर हो जाते हैं, व्हाट्सएप से दूर हो जाते हैं, फोन त्याग देते हैं। अरे माड़ में जाए ये सब चीज भाई, कहाँ क्या जरूरत है। ये सब इलेक्ट्रॉनिक मीडिया अपने को सेवा में काम आता हो, सत्संग में काम आता हो तो काम का, सेवा से ही दूर करता हो तो ऐसे जंजाल को। अब हर वैष्णव मुझे पूछता है, आप जे जे व्हाट्सएप केम नहीं यूज करता, इतना समय ये भी नष्ट करूं, मैं क्या करूं व्हाट्सएप पे आके, मुझे नहीं आना है व्हाट्सएप पे, मेरे को पैसा खर्च करके आदमी एसएमएस कर देता है, मुझे बड़ा खुशी होती है, चलो मुझे दो मिनट तो सीरियसली लिया इस आदमी ने, एक कुछ पैसे खर्च के एक एसएमएस भेजा, काम की बात होती है तो ही करेगा, नहीं तो मुझसे वार्ता ही नहीं करेगा। तो मैं सुखी, मेरा जीव सुखी। तो कहने का तात्पर्य, मैं तो ये चीज कहना चाहता हूं, आप लोग भी इतने इतने दिन, મને આટલા પેઢી ઉપર કોઈ થયું તો પિંડરું લાગી ગયું, આટલા પેઢી ઉપર કોઈ થયું સૂતક લાગી ગયું, तुम खुद लगा के बैठते हो ये सब, ताकि उतने दिन ठाकुर जी का मुखमंडल न देखना पड़े। इसके अलावा और कुछ सत्य बात नहीं है, सत्य बात यही है। पूछ लो ना, कि अरे हमसे ही पूछ लो, हम बता देंगे कि तू तीन दिन में फ्री, आजा चौथे दिन सेवा। अरे न शव का मुख देखा, न कंधा दिया, न दसवां बारहवां खाया, काय बात का इतना सूतक? क्या हुआ ऐसा जो इतना इतना सूतक? आए दिन लोग, अच्छा अभी भी जो प्रश्नोत्तरी हमारी शुरू हुई थी, वो प्रश्नोत्तरी में पचास में से दस प्रश्न, बीस प्रश्न तो सूतक से ही रिलेटेड। सूतक आवे ત્યારે શું કરવાનું? आज से पहले सूतक नहीं आए कभी, बाप दादा बता के नहीं गए कभी कि सूतक कैसे पालना। हम ही बैठे हैं तुमको बताने के लिए कि सूतक कैसे पालना, हम बता देंगे, हमको बताने में कोई आपत्ति नहीं है, पर हम तुम्हारे गौर बापा नहीं है। अभी दो दिन से तीन दिन से लोग मेरे पीछे पड़े हैं, मेरे बेटा की शादी की डेट निकाल के दो। अरे मैं तुम्हारा गौर हूं, मैं तुम्हारा पंडा हूं, पुरोहित हूं, मैं तुम्हारे क्यों डेट निकाल के दूं? मैं तुम्हारे बच्चे का कल्याण नहीं चाहता हूं, डायरेक्ट भयंकर चाहता हूं, खूब अच्छे ढंग से चाहता हूं, पर तुम आके मुझे बताओ आप બે ત્રણ डेट આપી છે, આમાંથી કયામાં કरूं? तो मैं कहूंगा हाँ भाई इसमें कर ले, ये अच्छा मुहूर्त लग रहा है मुझे। कुछ गुरु से पूछने का भी तो कुछ विवेक होता है ना, कुछ होमवर्क आप भी तो करके आओ कि इतना इतना मैंने स्टडी किया, मैंने एनालिसिस किया, मैंने मेरे ढंग से देखा, अब आप आज्ञा करो कि मेरे क्या करना। हर काम मैं नहीं करूंगा, मैं न ज्योतिषी हूं, न मैं फेंगशुई हूं, न मैं वास्तुशास्त्री हूं, न मैं तांत्रिक हूं, न मैं तुम्हारा गौर हूं, न मैं चौबाजी हूं, न मैं पंडा जी हूं। मैं गुरु पद पे हूं, मैं गुरु के कार्य करूंगा, मैं आचार्यों के कार्य करूंगा। आचिनोति शास्त्राणि स्वाचार्य स्थापयत्यपि उपदेक्षयन्ति तम येन तमाचार्यम प्रचक्षते। आचार्य उसको कहते हैं जो शास्त्रों का अध्ययन करे, अपने जीवन में उस धर्म को स्थापित करे, फिर उसका उपदेश करे और तुमसे कराए, उसका नाम है आचार्य। हमको आचार्य उचित जो हमारे कार्य हैं वो करने में आप भी सहयोग दीजिए। आप इस प्रकार से सहयोग दीजिए कि साल के तीन सौ साठ दिन में से मैक्सिमम साठ सत्तर दिन रहिए सूतक पिंडरू अटकाओ में, बाकी दिन तो सेवा में रहिए। इतनी आप भी तो हमको हेल्प करिए। आप तो डेढ़ सौ डेढ़ सौ दिन का सूतक लगा के यदि बैठ जाओगे तो सेवा कौन करेगा हमारे यहाँ के, बताओ कौन करेगा? फूल घर कौन करेगा? शाक घर कौन मेरे साथ सजावट में जुड़ेगा? सब अगर बैठे रहेंगे हमने तो बाधक छे, हमने तो बाधक छे। और अभी तो ये से एक कोरोना काल आया, ना करे नारायण कलुट कैसे, और काल महाकाल विकराल आते ही चले गए, तो क्या हम यही लेके बैठे रहेंगे? अब हमको आर्ष आर्य संहिताओं में भी चेंज करने की आवश्यकता है। साथ साथ पीढ़ी हमको नहीं पालना चाहिए। पिता पितामह प्रपितामह बहुत हो गया, प्रपितामह के ऊपर की पीढ़ी का कोई भी हो, स्नान करो शुद्ध हो जाओ, दौत करो तो तारा सूतक पाल लो, वहां गए हो कंधा वंधा दिया हो, वहां जाके बैठे हो, तो वो ढंग का व्यवहार तब बताया जाएगा। कहीं का भी कोई मरण होता है, अरे फॉरेन सात समुंदर पार कोई मरता है, यहाँ लोग बैठे बैठे सूतक पालते हैं, हमको तो बहुत दुख होता है ये सब देख देख के। चतुस्सागर पर्यंत गो ब्राह्मणे भी शुभम भवतु, चार समुद्र तक ही गौ और ब्राह्मण का शुभ हो सकता है, सात समुद्र पार से क्या करोगे जान के और सुन के भी के ऑस्ट्रेलिया में कोई चला गया, नॉर्थ अमेरिका में कोई चला गया, अफ्रीका में कोई मर गया, एशिया में, इंडिया में और गुजरात और महाराष्ट्र में लोग बैठ के सूतक पाल रहे हैं, तो कोई हमको तो देशांतर का तो सूतक भी मान्य नहीं होता था पहले। कोई मर गया होगा, मर गया होगा भाई, उसके बाद उसका क्या हुआ, तुमने 10 दिन बाद सुना, 20 दिन बाद सुना, तब थोड़ी कोई, उम, व्हाट्सअप आ जाते थे और फोन आ जाते थे, तब थोड़ी फेसबुक पे बे-, टेलीफोनिक बेसणु का वो चित्र आ जाता था। तब क्या होता था, 15-15 20-20 दिन, महीने महीने बाद लोगों को मालूम पड़ता था कि कोई दशरात्रि में चला गया, कोई अपना निजी चला गया। तब लोग क्या करते थे, तारा सूतक पालते थे, दूसरे दिन उपवास करते थे, तीसरे दिन शुद्ध हो जाते थे। आज वही समय आ गया है। अगर आप electronic age, nano technology, atomic age, computer age, इसकी दुहाई देके बोलते हो टाइम नहीं कोई ना पास है, तो वो टाइम नहीं को अप्लाई वहां भी करो कि मैं क्यों सेवा छोड़ूं और मैं क्यों ठाकुर जी से इतने इतने दिन वंचित रहूं। गुरु के पास जाके पूछो, गुरुदेव आप आज्ञा करो मैं कितने दिन पालूं, बस मुझे जल्दी से जल्दी निवृत्त करो और सेवा में आप हाजिर करो। ये एक आचार संहिता पुनः लाने का समाज में एकदम यथोचित समय आ चुका है और हमको उसी पे कार्य करना चाहिए। अब इतने इतने दिन का बाधक और पिंडरू ले लेके नहीं बैठना चाहिए। मुझे ये वार्ता से ये बात स्मरण हुई, इसलिए मैंने आपका इतना भी समय इसमें लिया। अन्य देतत मेरा कोई मन, मन अभी नहीं था ये सब बातों को निकालने का, लेकिन फिर भी प्रासंगिक था, इसलिए कहा कि भाई देखो इस प्रकार से ये वार्ता हमको ये बताती है कि हम अपन जब कभी बाधक में आ जाए न करें नारायण, तो ऐसी स्थिति में अपन विनती के, वैराग्य के, भगवान से प्रार्थना के, श्री ठाकुर जी से अपन पदों को भी गा सकते हैं, वो भी मानस चिंतन के रूप में। विरह में हो तो, विरह नहीं होता हो तो ऐसी भी जबरदस्ती सांप्रदायिक इस मेण को निभाने की कोई आवश्यकता नहीं है। पहले उतना विप्रयोग भी अनुभव करो कि हम सेवा छूटी, ठाकुर जी के दर्शन छूटे, भगवान नाम छूटा, उतनी आरती, उतना ताप क्लेश उस चीज का होने दो, तब मेरे इस सिद्धांत को स्वीकारना। तब तक तो मेरे भी बात को केवल सुनी लो आप, उसको इन प्रैक्टिस लाने की आवश्यकता तब तक भी नहीं है। सो यहाँ आए कि ऐसे प्रार्थना के चतुर्भुज दास ने बहुत कीर्तन करी, सूतक के दिन व्यतीत किए, ता पाछे शुद्ध होई के श्रीनाथ जी के श्रृंगार के दर्शन चतुर्भुज दास ने किए। तब साष्टांग दंडवत करी के हाथ जोड़ी के श्री गोवर्धन नाथ जी के सामने चतुर्भुज दास ठाड़े भये। तब श्रीनाथ जी उनके सामने देखी के मुस्काए। ता पाछे ग्वाल के राजभोग के दर्शन करी के चतुर्भुज दास मन में विचारे जो घर चलिए। तब फिर श्री गोवर्धन दास चतुर्भुज दास से कहे, जो चतुर्भुज दास तू दूसरो विवाह करी। तब चतुर्भुज दास ने तो कही जो महाराज जाति में लड़किनी कोई नहीं है। तब श्री गोवर्धन नाथ जी ने चतुर्भुज दास को फेरी कहो जो तू धरेजा करी। तब वह बात सुनी के चतुर्भुज दास कछु बोले नहीं। ता पाछे नित्य दिन पांच सात लो आप गोवर्धन नाथ जी कहे, परंतु चतुर्भुज दास के मन में यह बात न आई। तब यह बात श्रीनाथ जी ने सद्दू पांडे से जताई, जो तुम ढूंढी के चतुर्भुज दास को धरेजो कराई दो।
तब सद्दू पांडे ने चतुर्भुज दास से कही, जो श्री गोवर्धन नाथ जी ने यह आज्ञा करी है ताते अवश्य श्री प्रभु जी की आज्ञा करी चाहिए। तब चतुर्भुज दास ने कही, जो वे तो मेरे पाछे पड़े हैं, अब कहाँ करें। ता पाछे एक मुकदम की बेटी रांड हती। रांड हती से यहाँ तात्पर्य ब्रजभाषा का ठेठ का शब्द है कि जिसका कोई पति न रहा हो, जिसका कोई स्वामी न रहा हो, ऐसी स्त्री को ब्रज में कहा जाता है ये तो रांड वे गई। रांड वे गई से तात्पर्य वैश्यावृत्ति से या कोई गलत अर्थ में नहीं है। वहां पे विधवा को, बाल विधवा को, जिसका कोई पति ना रहा हो या जिसको पति ने छोड़ दी हो, ऐसी त्यक्ता स्त्रियों को वहां पे ये संबोधन एक ग्रामीण लोक परंपरा से दिया जाता है। तो भाषा साहित्य में, वार्ता साहित्य में क्यों जो का त्यों संबोधन लिया गया है। तो यहाँ पे इनने ये से कही, ये ता पाछे एक मुकदम की बेटी रांड हती, सो वासो सद्दू पांडे ने कही कि चतुर्भुज दास को धरेजो करायो। धरेजो करायो का तात्पर्य होता है कि जैसे अब किसी व्यक्ति को विधुर हो गए, कोई व्यक्ति, उनकी उनकी धर्म पत्नी चली गई, तो वो जब दूज विवाह करेंगे तो प्रायः उनको भी कोई ना कोई बाल विधवा या जिसके बहुत यूं समझो कि जवानी में पति चले गए हों और वो खुद भी बहुत बड़ी ना हुई हो, क्योंकि उस समय तो बाल विवाह की ही प्रथा ज्यादातर ग्रामीण संस्कृतियों में रही। तो हम देख सकते हैं कि ये जो धरेजो करने का जो क्रम है, ये भी एक ब्रजभाषा का शब्द है कि जब दूसरा विवाह किया जाए और दूसरे विवाह में जो स्त्री मिल रही है वो भी पहले कहीं विवाहित हो चुकी हो, ऐसी स्त्री के साथ जब विवाह हो तो उसको धरेजो कहते हैं। कि धरेजो मतलब अब अब तू कम से कम धर ले आए, धर ले मतलब अब कोई या को पति नहीं है, तू स्वीकार ले, तू आए शरण दे। तो वहां शरण देने के अर्थ में, स्वामी के अर्थ में, वो अर्थ में वो भाषा को ली जाती है कि या को धरेजो कराए दियो। तो ता पाछे श्री गोवर्धन नाथ जी ने चतुर्भुज दास सो हासन लागे। ता पाछे श्री गोवर्धन, आप देखो जब सद्दू पांडे आदि सभी ने श्री गोवर्धन नाथ जी की पुनः हुई हुई आज्ञा से कारण चतुर्भुज दास का विवाह करा दिया, तब श्रीनाथ जी उनको चिढ़ाने लग गए। ता पाछे श्री गोवर्धन नाथ जी चतुर्भुज दास सो हसन लागे, जो यह देखो कुम्मंदा सरीखे को बेटा होए के स्त्री मर गई तो दो चार महीना वो न रहो गयो, सो तुरंत ही धरेजो कियो और तो संतोष नहीं। सो या भांति सो चतुर्भुज दास की हासी श्री गोवर्धन नाथ जी सखा सहित नित्य करते। सो एक दिन चतुर्भुज दास ने यूं यह सुनी, सो श्री गोवर्धन नाथ जी से कहो, जो मोको तो तुम नित्य ऐसे कहत हो, परंतु तुम तो घर घर ब्रज वधून के संग लागे रहत हो, सो और संग डोलत हो। सो कहा, यह सुनी के गोवर्धन नाथ जी लज्जा पाए। सख्य भक्ति है, सखा भाव, सखा भाव में कह दिया उन्होंने कि तुम भी तो घर घर स्त्रियों के साथ डोलते रहते हो, वो कोई अच्छा काम है क्या, तो ये भी तो तुमको नहीं करना चाहिए। तो सुनी के श्री गोवर्धन नाथ जी लज्जा पाए। आह क्या शब्द है, आपने कभी विचार किया है प्रभु लज्जा पाए, ठाकुर जी शर्मा गए कोई बात को सुन के, ये तो कोई सखा के तभी अपने साथ हो सकता है, नहीं तो ठाकुर जी क्या बात पे शर्मा हो बताओ।
कहीं परदारा है ही नहीं उनके लिए, तो कौन सी स्त्री है जो पराई है? गोपी नाम तत्पति नाम च सर्वेशाम देहधारी नाम योन्तश्चरति सोध्यक्ष क्रीड़े नेने देह भाग। राजा के परीक्षित के प्रश्न पे तो सुखदेव जी ने यही उत्तर दिया कि तुमको लगता है राजा के परदारा विमर्शनम, ये कहाँ है परदारा? कौन सी परदारा? जितनी भी स्त्री हैं उनके और उनके पति के हृदय में कौन विराज रहा है? वो साक्षात श्री गोवर्धन धर ही विराज रहे हैं। योन्तश्चरति सोध्यक्ष, आत्मा के अंदर विराजते हुए अंतर्यामी के रूप में तो परमात्मा ही प्रत्येक जीव मात्र का पति है। तो कहाँ है कि किसी और के साथ डोलने का प्रश्न हो? फिर भी ये तो सखा भाव है कि सखा भाव में जैसे तुम चिढ़ा रहे हो कि कुम्मंदा सरी के भगवदीन के बेटा सु न रहो गयो, दूसरो विवाह चार महीना हूं न भय मरे को और दूसरो विवाह कर लियो, तो चतुर्भुज दास भी चिढ़ा रहे हैं कि तुम कौन से ठीक हो, तुम भी घर घर ब्रज वधून के संग डोलत फिरत हो। सो आप श्री गोवर्धन नाथ जी लज्जा पाए। तो चतुर्भुज दास ते कछु बोले नहीं, पर गोवर्धन नाथ जी ने सो गुसाई जी सो जाए के कही, सो श्री गुसाई जी सो जाके कही, जो मोको चतुर्भुज दास या भांति सो कहत है ताते तुम बरज दीजो, वाकु तुम डांटियो। श्री गुसाई जी से आके कहा कि चतुर्भुज दास को डांटना, सब सखा मंडली के बीच में बैठ के मुझे ऐसे कहता है, तो उसको तुम डांटना। श्री गुसाई जी से कहे सो अब ऐसे कबू ना कहे, ताते तुम वाकु बरजियो जो अब ऐसे कबू ना कहे। पाछे जब चतुर्भुज दास मंदिर में दर्शन को आए तब श्री गुसाई जी चतुर्भुज दास को बोला कहे जो तो श्री गोवर्धन नाथ जी से ऐसा क्यों कहो? तब चतुर्भुज दास ने श्री गोवर्धन नाथ जी की बात सब गुसाई जी आगे कही, जो महाराज ये मेरी नित्य हासी करत हैं, जो एक बार मैंने हूं ऐसे कहो। तब गुसाई जी ने चतुर्भुज दास से कहो जो आज पाछे तुम ऐसे मत कहियो। ता दिनते श्री गोवर्धन नाथ जी कहते परी चतुर्भुज दास कछु न कहते। और श्रीनाथ जी आप तो हांसी करते, ऐसी कृपा श्री गोवर्धन नाथ जी चतुर्भुज दास के ऊपर करते, सो वे चतुर्भुज दास श्री गोवर्धन नाथ जी सो ऐसे सानुभावता सो बातें करते, ताते वे चतुर्भुज दास श्री गुसाई जी के ऐसे कृपा पात्र भगवदीय हते। और एक समय गुसाई जी तो आप परदेश पधारे, सो फागुन वदी सातम को श्री गोवर्धन नाथ जी आप मथुरा में श्री गुसाई जी के घर पधारे हते। तब श्री गिरधर जी आदि सब बालक बहु बेटी ने सगरो घर गहना वस्त्रादि सब श्री गोवर्धन नाथ जी को भेंट कर दियो। तब एक बेटी जी ने सोने की मुंदरी छिपाई राखी हती। तब श्री गोवर्धन नाथ जी गिरधर जी से कहे जो मेरी भेंट फलानी बेटी के पास है सो तुम ले आओ। तब गिरधर जी ने आए के कहो जो अपनो घर श्री गोवर्धन नाथ जी को भेंट कर्यो है तामे ते तुम कछु राख्यो है सो देहु। तब उनने मुद्री राखी हती सो दीनी। ता पांचे सब बहु बेटी बहुत ही प्रसन्न भये जो हमारी सत्ता की वस्तु श्री गोवर्धन नाथ जी ने अत्यंत प्रीति सो मांगी के अंगीकार कीनी, सो अपनो बड़ो भाग्य है। सो जा समय श्री गोवर्धन नाथ जी मथुरा पधारे ता समय चतुर्भुज दास जमुनावता अपने घर में हते।
सो जान्यो नहीं जो श्री गोवर्धन नाथ जी आप मथुरा पधारे हैं। सो चतुर्भुज दास उत्थापन के समय श्रीनाथ जी के मंदिर में आए, तब श्री गिरिराज जी के पर्वत के ऊपर श्रीनाथ जी को न देखे। तब सबन सो पूछें जो गोवर्धन नाथ जी आप कहाँ पधारे हैं? तब पोरिया ने और सब सेवकन ने कही जो श्रीनाथ जी तो मथुरा जी पधारे हैं। यह सुनी के चतुर्भुज दास के मन में बहुत विरह भयो। तब श्री गिरिराज जी के ऊपर बैठी के विरह के कीर्तन करन लागे। सो पद बात हिलग की कासों कहिए, सुनरी सखी व्यवस्था या तन की, समझ समझ मन चुप करी रहिए, मरमी बिना मरम को जाने, यह उपहास जानी जग सही है। चतुर्भुज प्रभु गिरधरन मिले जब, तब ही यह सब सुख लइए। और मोहन मोहनी पड़ी मेली, मुख देखत तन दशा भुलानी, को घर जाए सहेली, काके तात भ्रात अरु माता, को पति नेह नवेली, काके लोक लाज और कुल डर, को बन फिरत अकेली, याही ते कही मूल मंत्र तोसो एक संग मिली सकेली। चतुर्भुज प्रभु गिरधर रस अटकी श्रुति मर्यादा पेली। ऐसे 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 कीर्तन चतुर्भुज दास ने बहुत किए। ता पाछे नरसिंह चतुर्दशी को एक दिवस बाकी रहो, तब तेरस के दिन संध्या आरती के समय चतुर्भुज दास गिरिराज पर्वत के ऊपर आए। सो गोवर्धन नाथ जी बिना मंदिर देखियो न गयो। तब चतुर्भुज दास के मन में अत्यंत विरह भयो। तब यह कीर्तन श्री चतुर्भुज दास ने कियो। ये भी अति प्रसिद्ध पद है। पहले के तो प्राय हर पुष्टिमार्गीय वैष्णव को ये पद बहुत भावपूर्वक कंठस्थ था, हृदयारूढ़ था और गाते भी ऐसे ही प्रेम और आतुरता के साथ जैसे बहुत दिन से श्री गोवर्धन धर के दर्शन न हुए हों। इस प्रकार से इस पद का वैष्णव गान करते। हमने हमारे बचपन में और युवावस्था में भी बहुत पुराने वैष्णवों को ये पद इसी प्रकार से यूं कहो साम गान की पद्धति से गाते सुना है। तो हम आज भी चाहते हैं कि ये पद इसी प्रकार से लोगों को कंठगत हो और लोग इतने ही भाव से इसको गाएं। श्री गोवर्धन वासी सांवरे, लाला तुम बिन रयो न जाए, व्रजराज लड़े ते लाडिले, बंक चिते मुस्काई के लाल सुंदर वदन दिखाए, लोचन तलफे मीन ज्यो लाल पलछिन कल्प बिहाए, सप्त सुरन बंधान ते लाल मोहन बेणु बजाए, सुरत सुहाई बांधी के नेक मीठे मधुरे स्वर गाऊ रे। ये प्रकार से इसमें बारहवीं जो टुक है, बारहवीं तुक, ये बारह तुक का पद है। सो इसमें जुग जुग अविचल राज्य लाल यह सुख शैल निवास, श्री गोवर्धन रूप पर बलिहारी चतुर्भुज दास। या भांति सो अत्यंत विरह के कीर्तन चतुर्भुज दास ने किए। सो प्रथम तो गायन के झुंड के दर्शन चतुर्भुज दास को भय, ता पछे सखान के मध्य श्री गोवर्धन नाथ जी श्री बलदेव जी के दर्शन भय। तब चतुर्भुज दास ने निकट जाए के दंडवत करी के श्रीनाथ जी सो विनती कीनी जो महाराज आप कृपा करी के मोको श्री गोवर्धन पर्वत के ऊपर दर्शन कब देओगे? तब श्री गोवर्धन नाथ जी चतुर्भुज दास को कहे जो मैं काली श्री गोवर्धन पर्वत ऊपर पधारूंगो। ऐसे चतुर्भुज दास को धीरज दे के श्रीनाथ जी आप तो अंतर ध्यान भय। सो चतुर्भुज दास ने सगरी रात्रि विरह के पद गाए, ताचे प्रहर एक रात्रि गई। तब श्री गोवर्धन नाथ जी ने श्री गिरधर जी सो जताई जो काली प्रात मोको गोवर्धन पर्वत के ऊपर पधराओ, जो काली श्री गुसाई जी वहां पधारेंगे, ताते तुम अब ढील मती करो। पाचे श्री गोकुलनाथ जी ने गिरधर जी सो कहो जो गुसाई जी दो चार दिन में पधारवे वाले हैं, सो अपने घर में गोवर्धन नाथ जी को दर्शन गुसाई जी करें तो आज हो, ताते श्रीनाथ जी को चार दिन और राखो। तब श्री गिरधर जी ने कहो जो तुम कहो तो साच है, परंतु गोवर्धन नाथ जी की ऐसी ही इच्छा है, ताते प्रातः काल अवश्य गोवर्धन नाथ जी को श्री गोवर्धन पर्वत ऊपर पधराओ ने। पाचे रात्रि को सब तैयारी करी राखी, ता पाचे रात्रि घड़ी चार रही। तब श्रीनाथ जी को जगाए के मंगल भोग समर्पे। पाछे मंगला आरती करी रथ पर श्री गोवर्धन नाथ जी को पधराए के सब बालक बहु बेटी संग चले। और यहाँ चतुर्भुज दास गिरिराज पर्वत के ऊपर चढ़ी के बारंबार देखत हैं जो अब श्री गोवर्धन नाथ जी पधारेंगे, अब श्री गोवर्धन नाथ जी पधारेंगे। तब चतुर्भुज दास ने तो ता समय यह कीर्तन गायो, तब ते जुग समान पल जात, जा दिन ते देखे सखी मोहन, मोतन मुरी मुस्कात, दर्शन देत ठगोरी मेली, तब ते कछु न सुहात, बीतत घरी घरी क्रम क्रम अब मर मीड़त पछतात, मन में गड़ी मदन मूर्ति वह मन अटक्यो सामल गात, चतुर्भुज प्रभु गिरधरन मिलन को नैन बहुत अकुलात। यह कीर्तन चतुर्भुज दास ने कहो। इतने में श्री गोवर्धन नाथ जी के दर्शन चतुर्भुज दास को भय। ता पाछे गिरधर जी आदि सब बालक को दंडवत किए। पाछे गिरधर जी ने गोवर्धन नाथ जी को श्रृंगार कियो और राजभोग की तैयारी होने लगी। ता पाछे श्री गुसाई जी आप गुजरात के परदेश ते पधारे। सो श्री गोवर्धन नाथ जी के उत्थापन भोग को समय हतो। तब गुसाई जी आए के अपनी बैठक में पधारे। तब श्री गिरधर जी आदि सब बालक आए के मिले। ता, ताही समय गोवर्धन नाथ जी के राजभोग की माला बोली। तब गुसाई जी ने गिरधर जी से पूछी जो श्री गोवर्धन नाथ जी के यहाँ राजभोग की इतनी अवेर काहे को है? तब गिरधर जी ने गुसाई जी से कहो जो आज श्री गोवर्धन नाथ जी मध्यान्ह समय मथुरा ते यहाँ पधारे हैं, ताते आज इतनी ढील भई है। तब श्री गोकुलनाथ जी ने गुसाई जी से कहो जो हम तो दादा ते कहे होते जो दो ही दिन श्री गोवर्धन नाथ जी को अपने घर और राखो, ताते गुसाई जी आप अपने घर में गोवर्धन नाथ जी को दर्शन करें तो आज हो, पर दादा ने न मानी। सो आज श्री गोवर्धन नाथ जी को पधराए हैं। तब श्री गुसाई जी गिरधर जी के ऊपर बहुत प्रसन्न भये और गिरधर जी सो कहे जो तुमने मेरे मन को अभिप्राय जान्यो, जो मैं श्री गोवर्धन नाथ जी को गिरिराज पर्वत के ऊपर न देखतो तो मोसो रहो न जातो। ता पाछे गुसाई जी तुरंत ही स्नान करी के श्रीनाथ जी के मंदिर में पधारे, सो नरसिंह जयंती को उत्सव कियो। ता दिन ते प्रतिवर्ष नरसिंह जयंती के दिन सैन आरती के समय गोवर्धन नाथ जी को राजभोग आवे है। फिर माला बोले जो रीत यह भई। सो चतुर्भुज दास को श्री गोवर्धन नाथ जी के दर्शन करी के बड़ो आनंद भयो। ता पाछे अनोसर करी के गुसाई जी आप तो अपनी बैठक में पधारे। तब चतुर्भुज दास ने गुसाई जी को दंडवत करी के सब समाचार कहे जो या भांति श्री गोवर्धन नाथ जी मथुरा पधारे। ता पाछे आज यहाँ श्री गोवर्धन पर्वत के ऊपर पधारे हैं। तब गुसाई जी आप श्री मुख से कहे जो श्री गोवर्धन नाथ जी परम दयाल हैं, अपने जन की आरती सही सकत नहीं, पाछे आप गुसाई जी पौड़ी रहे। सो वे चतुर्भुज दास श्रीनाथ जी श्री गुसाई जी के ऐसे कृपा पात्र भगवती हते। सो वार्ता प्रसंग 10। और एक समय श्री गोकुलनाथ जी ने गुसाई जी से पूछो जो आप आज्ञा करो तो एक बार चतुर्भुज दास को गोकुल ले आऊं। तब गुसाई जी कहे जो चतुर्भुज दास आवे तो ले आओ। ता पाछे श्री गोकुलनाथ जी चतुर्भुज दास से कहो जो पैठो गाम है पैठो तहां कछु काम है सो तुम हमारे संग चलो। तब चतुर्भुज दास श्री गोकुलनाथ जी के साथ चले। जब पैठो गांव में गोकुलनाथ जी आए तब चतुर्भुज दास से कहो जो हमको श्री गोकुल जानो है, जो हमारे संग खवास को नहीं है, ताते तुम हमारे संग श्री गोकुल ताई चलो। तहां श्री नवनीत प्रिया जी के दर्शन करी के तुम फिर ही हमारे साथ आवेंगे। तब गोकुलनाथ जी घोड़ा ऊपर असवार होए के पधारे। तब चतुर्भुज दास संग चले। पाछे श्री गुसाई जी यह सुनी के गिरधर जी को श्रीनाथ जी के पास राखी के आप हु घोड़ा ऊपर असवार होए के श्री गोकुल पधारे। सो उत्थापन को समय हतो, सो गुसाई जी स्नान करी के नवनीत प्रिया जी को जगाए। ता पाछे संध्या आरती के समय गोकुलनाथ जी ने और चतुर्भुज दास ने सुनियो जो श्री गुसाई जी आप यहाँ पधारे हैं। तब श्री गोकुलनाथ जी और चतुर्भुज दास बहुत प्रसन्न भये। सो तत्काल नवनीत प्रिया जी के मंदिर में आए। तब गुसाई जी श्री नवनीत प्रिया जी के मंदिर में पधारे और चतुर्भुज दास को बुलाए के श्री नवनीत प्रिया जी के दर्शन करवाए। सो दर्शन करे ता समय चतुर्भुज दास ने गायो सो पद महामहोत्सव श्री गोकुल गाम। प्रेम मुदित गोपी यस गावत श्याम सुंदर को ले ले नाम, जहां तहां लीला अवगाहत खिरक खोर दधि मंथन ठाम, परम क-, करत को कुलाहल निस अरोवासर, आनंद में बीतत सब जाम, नंद गोप सुत सब सुखदायक, मोहन मूर्ति पूर्ण काम, चतुर्भुज प्रभु गिरधर आनंद निधि, स-, सखी स्वरूप शोभा अभिराम, नखसिक रूप शोभा अभिराम, ऐसा भी पाठ मिलता है। और दूसरा पद जो है वो राग रामकली में गाए। आप विचार करिए कि इस समय पे जब श्री नवनीत प्रिया जी के दर्शन कराए हैं तो उस समय पे संध्या आरती का समय है और संध्या आरती के समय पे ये सुबह बिलावल और रामकली गा रहे हैं। क्यों गा रहे हैं? क्योंकि बाल लीला प्रधान ठाकुर जी के दर्शन इनने पहली बार किए।
और पहली बार इनने जैसे ही ठाकुर जी के दर्शन किए तो सारी बाल लीला का जो स्फुरण है वो इन सखा को हुआ। और इन्होंने प्रातः काल की जो सब लीलाएं जो सुबह की हैं वो सब बाल भाव प्रधान है, और सायं काल की जो सब लीलाएं हैं वो सब ठाकुर जी की किशोर भाव प्रधान है। तो प्रभु की बाल लीला को दर्शन करके, बाल लीला के ठाकुर जी को दर्शन करके यहाँ पे चतुर्भुज दास जी ने भी जो दो पद गाए वो बाल लीला प्रधान गाए। अंगुरी छांड रेंगत अरग थरग नूपुर बाजत त्यों त्यों धरणी धरत पग, कबहु वसुधा माही भुजा पसारी हसी डगमगाए के उलटी भरत डग, जननी मुदित मन चिते सिसुतन कंठ लाए सुंदर श्याम सुभग, और मृदुबानी तुतरात मांगी नवनीत खात भोजन जनावत जैसे बाल खग, चतुर्भुज प्रभु गिरधर के बाल विनोद नंद आनंद देखें ठाड़े टग टग। दोनों ही पद जो गाए सो राग बिलावल और रामकली में प्रातः काल के लीला के गाए प्रभु को की बाल लीला का हृदय में स्फुरण हुआ, हृदयारूढ़ हुई। या भांति सो लीला सहित चतुर्भुज दास ने औरों कीर्तन गाए। सो सुनी के गुसाई जी ने चतुर्भुज दास से कहे, चतुर्भुज दास तो को चाहिए सो मांग। तब चतुर्भुज दास ने गुसाई जी को हाथ जोड़ी के विनती करी, जो महाराज आप तो अंतर्गत की जानत हो, ताते आप मोको कृपा करी के श्री गोवर्धन नाथ जी के दर्शन कराओ। तब गुसाई ने चतुर्भुज दास से कहो, जो काली नवनीत प्रिया जी को श्रृंगार करी के पलना झुलाए के हम चलेंगे, तब तुमहु संग चलियो। तब चतुर्भुज दास मन में बहुत प्रसन्न भय। ता पाछे रात्रि को चतुर्भुज दास सोए रहे। पाछे प्रातः काल होती चतुर्भुज दास ने आए के गुसाई जी को दंडवत किए। ता समय मंगला के दर्शन भय। तब चतुर्भुज दास ने यह पद गायो, सो राग बिलावल में हो वारी नवनीत प्रिया। और दूसरो राग देव गंधार में गायो, दिन दिन देत उराहनो आवे। ऐसे ऐसे कीर्तन चतुर्भुज दास तहां गाए। पाछे गुसाई जी आप नवनीत प्रिया जी को भोग सराय के श्रृंगार करी के पालने झुलाए। ता समय चतुर्भुज दास ने यह पलना को पद गायो, अपने री बाल गोपाले हो रानी जू पालने झुलावे। ये जो पद है ये पलना का। और दूसरो एक गायो, झूलो पालने गोविंद। यह पलना चतुर्भुज दास ने गाए। सो सुनी के गुसाई जी आप बहुत प्रसन्न भय। ता पाछे गुसाई जी घोड़ा मंगाए, ता ऊपर सवार होए के चतुर्भुज दास को संग लेके गिरिराज पधारे और श्री गोवर्धन नाथ जी के राजभोग को समय हतो। सो गुसाई जी आप तत्काल स्नान करी के गोवर्धन नाथ जी को राजभोग समर्प्यो। पाछे समो भयो भोग सरायो। जब दर्शन के किवाड़ खुले तब चतुर्भुज दास सो कुम्मन दास ने जो कही जो कछु कीर्तन गाऊ, तब चतुर्भुज दास ने यह कीर्तन गायो, तब ते और कछु न सुहाए, सुंदर श्याम जबहिते देखे खिरक दुहावत गाय, आवत होती चली मार्ग में सखियों अपने साथ बाय, मदन गोपाल देखी के एक टक रही ठगी मुरझाए, बिसरी लोक लाज ग्रह कुल व्रत बंधु पिता और माए, चतुर्भुज प्रभु गिरिवर धर तन मन लियो है चुराए। यह सुनी के गोवर्धन नाथ जी चतुर्भुज दास के सामने देखी के मुस्काए। तब चतुर्भुज दास दंडवत करी कहो, जो आज मेरो धन्य भाग्य है जो श्री गोवर्धन नाथ जी के दर्शन भये। पाछे इतने में टेरा आयो।
तब चतुर्भुज दास दंडवत करी के बाहर आए, तब कुम्मनदास चतुर्भुज दास से पूछे, चतुर्भुज तू कहाँ गयो हो तो? तब चतुर्भुज दास ने कुम्मनदास से कहो, जो श्री गोकुलनाथ जी श्री गोकुल लिवाए गए हते, सो अभय गुसाई जी के संग आयो हूँ। तब चतुर्भुज दास ने कुम्मनदास जी ने कहो, जो तू प्रमाण में जाए पर्यो। तब यह बात कुम्मनदास के मुख से सुनी के गुसाई जी आप मंदिर में हंसे। गुसाई जी आप हंस रहे हैं क्योंकि कुम्मनदास कह रहे हैं चतुर्भुज दास को कि तू तो प्रमाण में जाए पड़ो, मतलब यहाँ तो तू प्रमेय लीला में हतो, सो कहा तू प्रमाण में जाए पड़ो। तो ये बात सुनी के आप मंदिर में हंसे। ता पाछे श्री गोवर्धन नाथ जी को अनुसर करी के गुसाई जी आप अपनी बैठक में पधारे। तब चतुर्भुज दास ने गुसाई जी से विनती करी, जो महाराज कुम्मनदास जी ने मोते कहो जो तू कहाँ गयो, तो तब मैं कहो जो गोकुलनाथ जी के संग श्री गोकुल गयो हो। तो तब उन मोते कहो जो तू प्रमाण में जाए पड़ो, सो श्री गोकुल को प्रमाण क्यों गिने? तब गुसाई जी आप चतुर्भुज दास को कहे जो कुम्मन दास को मन श्री गोवर्धन नाथ जी में लग्यो है, जो एक क्षण हूं न्यारो नहीं होत है, ताते ए और लीला को प्रमाण जानत हैं, और तो दो लीला एक ही हैं। ता दिन ते चतुर्भुज दास श्री गिरिराज जी की तरेटी छांडी के कहूं न जाते। ता पाछे गुसाई जी आप तो भोजन करी के विश्राम किए। तब चतुर्भुज दास दंडवत करी के अपने घर आए। सो श्री गोवर्धन नाथ जी हूं चतुर्भुज दास पे परम कृपा करते। सो ये चतुर्भुज दास ऐसे कृपा पात्र भगवती हते। ये छल्ला प्रसंग है वार्ता में जो हम देखने जा रहे हैं। और यहाँ पे कह रहे हैं कि और एक कितेक दिन पाछे गुसाई जी आप गिरिराज की कंदरा में होए के लीला में पधारे। तब श्री गिरधर जी को अपना उपरणा दिए और कहे जो श्री गोवर्धन नाथ जी की आज्ञा में रहियो, जामे श्री गोवर्धन नाथ जी प्रसन्न होए सोई कीजो और सब बालकन को समाधान राखियो। श्रीनाथ जी के सेवक और जो वैष्णव हैं इन सबन को समाधान राखियो, और ये जो मेरे अंग को उपरना है ताको सब लौकिक संस्कार करियो। काहे ते जो संस्कार ना करोगे तो फिर कोई कर्म संस्कार ना करेगो, ताते तुम अवश्य करियो। और काहू बात की चिंता मत करियो, सब वस्तु के कर्ता श्री गोवर्धन नाथ जी हैं। ऐसे श्री गिरधर जी को समाधान करी के गुसाई जी आप तो गिरिराज जी कंदरा में होई के लीला में पधारे। ता पाछे गिरधर जी आदि दे सब बालकन सहित सब सेवकन सहित महाविरह करी के महाव्याकुल भय। सो ता समय विरह को कछु कही में न आवे। पाछे फिर धीरज धरी के गुसाई जी ने जो उपरणा की आज्ञा जैसे कीनी हती तैसे ही गिरधर जी ने वे उपरणा को अग्नि संस्कार कियो। पाछे वेदोक्त विधि सो सब कर्म दसगात्र विधान कियो और लौकिक विधि सो सब करी शुद्ध होए। ता पाछे गोवर्धन नाथ जी की सेवा में सावधान भये। जो जा समय ShriGusaainji गोवर्धन पर्वत की कंदरा में होए के लीला में पधारे, ता समय चतुर्भुज दास जमुनावता गांव में अपने घर में हते। सो सुनी के चतुर्भुज दास दौरे ही आए। सो आए के महाव्याकुल होए के कंदरा के आगे गिरी परे और महाविलाप करन लागे, जो महाराज पधारत समय मोको आपके दर्शन हूं ना भय।
और मैं आप बिना पृथ्वी ऊपर कौन प्रकार से रहूंगो देखूंगो, ताते अब या पृथ्वी ऊपर मोको मत राखो, मोहू को आपके चरणारविंद के पास निकट ही राखो, मोहू को बुलाए लीजो। ऐसे महाविरह संयुक्त होय के चतुर्भुज दास ने तहां यह कीर्तन गायो, फिर ब्रज वसहु श्री विठलेश, कृपा करी के दरस दिखाओ, वह लीला वह वेश, संग गाय अरु ग्वाल ले गोकुल गांव करऊ प्रवेश, नंदराय जो बिलसी संपत्ति बहु उदार नरेश, भक्ति मार्ग प्रकट करी कलिजन देव उपदेश, रचो रास विलास वह सब गिरि गोवर्धन देश, वदन इंदुते विमुख नयन चकोर तपत विशेष, सुधा पान कराई मेटहूं विरह को लवलेश, श्री वल्लभ नंदन दुख निकंदन सुनहु चित्त संदेश, चतुर्भुज प्रभु घोष कुल के हरहु सकल कलेश। ऐसे विरह के कीर्तन चतुर्भुज दास ने बहुत किए। तब गुसाई जी ने चतुर्भुज दास की बहुत आरती जान के महाआनंद स्वरूप से चतुर्भुज दास के हृदय में आई के आप दर्शन दिए और कहे जो चतुर्भुज दास तू इतनो विरह काहे को करत है, मैं तो सदा तेरे ही पास हूं, ताते तू अब इतनो खेद मत कर, और अब तो मेरे दर्शन तो श्री गोवर्धन नाथ जी के निकट ही करियो करी, जहां श्री गोवर्धन नाथ जी हैं वहां सदैव मोहू को तिनके पास जानियो करी, ताई में रहत हूं। ऐसे चतुर्भुज दास को समाधान करी के गुसाई जी आप तो अंतर ध्यान भय, पाछे चतुर्भुज ही ताई स्वरूपानंद में मगन होए के ता कीर्तन गाए, सो श्री विठल प्रभु भय न भे हैं, पाछे सुने न आगे देखें, यह छवि फेर न बनी है, मनुष्य देह धरी भक्त होत कलिकाल जन्म को ले हैं, को फिरी नंद राय को वैभव ब्रजवासिन बिलसे हैं। या प्रकार से चतुर्भुज दास जी ने श्री गुसाई जी के विरह को ये पद गाय के महात्म्य वर्णन कियो। ऐसे ऐसे बहुत कीर्तन चतुर्भुज दास ने करी के श्री गुसाई जी के चरणारविंद में मन राखी के अपनी देह छोड़ी के आप लीला में जाए प्राप्त भये। सो चतुर्भुज दास की यह लीला देखी के और जो वैष्णव हते तिनके और सेवकन के मन में बहुत दुख भयो। ता पाछे चतुर्भुज दास के एक बेटा हतो राघवदास, सो आयो और वैष्णव सब आए, तिन सबन ने मिली के चतुर्भुज दास को अग्नि संस्कार कियो और क्रिया कर्म दस गात्र करी शुद्ध भये। सो वे चतुर्भुज दास श्री गुसाई जी के ऐसे कृपा पात्र भगवदी हते, ताते इनकी वार्ता को पार नहीं, सो कहां तहीं कहिए। या प्रकार से श्री चतुर्भुज दास जी की वार्ता संपूर्ण। मैं और आप श्री चतुर्भुज दास, प्रभु चरण श्री गुसाई जी और श्री गोवर्धन नाथ जी का सर्वदा स्मरण करते हुए, सर्वदा उनसे आश्रय की प्रार्थना करते हुए आइए मैं और आप आश्रय का पद करें और आश्रय के पद के साथ पुनः हमारी इस जूम सभा, जूम सदन में हम बेग बेग मिलें, ऐसी भी प्रार्थना हम श्री गोवर्धन धर के चरणारविंद में करें। और मैं प्रयास करूंगा कि परदेश से लौटते ही मैं तुरंत मेरे ये जूम के क्रम को पुनः शुरू करूं और श्री गोविंद स्वामी जी की वार्ता और अन्यान्य सांप्रदायिक सिद्धांत और भावनाओं के साथ आपके साथ सत्संग में प्रवृत्त हो जाऊं। इसी के साथ आइए, गोवर्धन की रहिए तरेटी, श्री गोवर्धन की रही। नित्य प्रति मदन गोपाल लाल के चरण कमल चित लइये तरे टिशी गोवर्धन की रही। तन पुलकित ब्रज रज में लोटत गोविंद कुंड में नैये। रसिक प्रीतम हित चित की बातें श्री गिरधारी जी सो कहिए तरे टिशी गोवर्धन की रही श्री गोवर्धन नाथ की जय, श्याम सुंदर श्री यमुने महारानी की जय, श्री वल्लभाधीश की जय।